कहीं आप भी इस मानसिकता का शिकार तो नहीं हो चुके? दोस्तों, मैं Yogesh Chauhan स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर और आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और पहले से कहीं अधिक एनर्जेटिक होंगे। एक समय की बात है कि जंगल में एक बहुत चतुर बंदर रहता था। उस बंदर को लगता था कि उसको कोई पकड़ नहीं सकता। उस जंगल में एक बार एक शिकारी आता है और उस शिकारी पूरी स्ट्रेटेजी बनाता है बंदर को पकड़ने की। उसने क्या किया, एक भारी से डब्बे के अंदर कुछ पीनट्स डाल के जंगल के बीच में रख दिया। अब डब्बे में एक छोटा सा होल था जिसके अंदर हाथ जा तो सकता है, लेकिन अगर कोई मुट्ठी बंद करे वो होल के अंदर फंस जाता है। तो जैसे ही बंदर उस डब्बे में हाथ डालता है, बंदर देखता रहे अंदर तो पीनट्स हैं, और बंदर को पीनट्स बहुत प्यारे होते हैं। तो जैसे वो मुट्ठी बंद करता है, बाहर निकालने की कोशिश करता है तो उसका हाथ फंस जाता है। तो इसी बीच शिकारी मौका पाकर जाल डाल देता है और बंदर आखिरकार पकड़ा जाता है। तो शिकारी इसको कुछ दिनों तक, दो चार दिन तक भूखा प्यासा रखता है। तो बंदर को समझ आ जाता है, भाई कुछ काम धाम करेगा तो तुझे खाना पा-, पानी मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो शिकारी इसको ट्रेंड करता है। जब जब वो अच्छा काम करता तो शिकारी इसको पीनट्स देता। तो बंदर को किस चीज की हैबिट डल गई? पीनट्स की, पीनट्स खाने की, राइट। तो शिकारी ने उस बंदर को मदारी को बेच दिया। अब मदारी क्या करता, बंदर को रोज लेके जाता मार्केट में, गुड़गुड़ी बजाता और बंदर नाचता, पूरा ठुमके लगा के नाचता, राइट। बन-, मदारी को पैसे मिलते, शाम को बंदर को पीनट्स मिलती। अगले दिन फिर बंदर नाचता, मदारी को पैसे मिलते, फिर शाम को बंदर को पीनट्स मिलती, राइट। तो ऐसे ही कई वर्ष बीतते चले गए। एक बार रिसेशन का दौर आया, मंदी का दौर जिसे कहते हैं। अब मदारी के पास पैसे खत्म हो गए। मदारी बेचारा खुद आर्थिक हालत से गु-, जूझ रहा है, उसके पास इतने पैसे नहीं बचे कि वो बंदर को पीनट्स दे सके। एक दिन बंदर को पीनट्स नहीं मिले। बंदर को लगा कि यार कुछ नाचने में कमी रह गई। अगले दिन मदारी फिर मार्केट में गया इसी आस में कि आज कुछ पैसे आएंगे। बंदर फिर जोर से नाचा, कमर तोड़ के नाचा और मदारी की तरफ देख देख के नाच रहा कि आज तो देख अच्छे से नाच रहा हूं। म-, बंदर को उस दिन भी पीनट्स नहीं मिले। अब मदारी को समझ आ गया कि यार है तो ये भी जीव, बेचारा भूखा प्यासा मर जाएगा। तो मदारी ने क्या किया, उस बंदर का पट्टा खोल दिया और उस बंदर को कहा कि देख भाई बंदर, अब मेरे पास तुझे देने के लिए और पीनट्स नहीं है, मेरे पास और पीनट्स नहीं है, अब तू आजाद है। अब उस बंदर के पास दो रास्ते हैं, या तो वो कोई दूसरा मदारी ढूंढ ले, या फिर वो बंदर भूल रहा है कि अब वो आजाद है, जंगल में दोबारा से जाके खुले फलों का आनंद ले सकता है, उछल कूद कर सकता है। लेकिन आपको क्या लगता है बंदर क्या करता है? यस, वो दूसरा मदारी ढूंढता है। मालूम है इस कहानी में बंदर कौन है?
बिल्कुल बिल्कुल सर सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही समझे हो। तो वंदे मातरम, जय हिंद, मिलते हैं फिर बढ़िया सी स्टोरी के साथ। Thank you.